Good morning everyone, hope you all must be doing great. चलिए शुरू करते हैं quick revision, last round revision for TDS and TCS, जहां पर मैं कुछ practical questions आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा। क्वेश्चन नंबर 1 एंड 2 में हम लोग डिस्कस करेंगे सेक्शन 194N। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी। 194N जब TDS ऑन कैश विड्रॉल, अगर कैश विड्रॉल करता है, आपका बैंक अकाउंट है, सेविंग बैंक अकाउंट और करंट बैंक अकाउंट 1 करोड़ रुपीस से ज्यादा, और जुलाई से एक अमेंडमेंट भी आई है 20 लाख रुपीस से ज्यादा पर भी TDS डिडक्ट हो जाता है। डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 1 एंड 2 में। क्वेश्चन नंबर 3 में I will discuss section 192A। 192A होता है इनकेस आप प्रोविडेंट फंड का पैसा जब विड्रॉ करते हैं तो वो TDS डिडक्ट होता है। कुछ सिनेरियो में नहीं होता, कुछ सिनेरियो में हो जाता है, तो मैं वहां पर डिस्कस करूंगा 192A के बारे में। अच्छा, आप सेक्शन 192 जानते हैं क्या? 192 होता है TDS ऑन सैलरी, सिर्फ रिवाइज कराने के लिए मैं बातें कर रहा हूं इसकी। और क्वेश्चन नंबर 3 में डिस्कस करेंगे 194A। 194A होता है अदर इंटरेस्ट का, other interest other than securities. Securities के ऊपर इंटरेस्ट है, डिबेंचर का इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट है, या बॉन्ड्स के ऊपर इंटरेस्ट है, इसकी बातें तो हम 193 सेक्शन में करते हैं। 194 किस चीज का होता है? डिविडेंड का। और 194A जो मुझे डिस्कस करना है क्वेश्चन नंबर 3 में, that is related to interest other than securities. 194IB की बातें भी करेंगे। 194IB होता है कि अगर कोई भी इंडिविजुअल या HUF रेंट पे करता है और पर मंथ का रेंट 50,000 रुपीज से, याद आता है IB rent, rent के लिए although we have another section also 194I, but 195, uh, 194I होता है इनकेस अगर कोई अपना बिजनेस का रेंट पे करता है, कोई कंपनी अपना रेंट पे करती है, कोई, uh, पार्टनरशिप फर्म रेंट पे करती है, तो 194I लगता है। इंडिविजुअल और HUF जिनका लास्ट ईयर का टर्नओवर 1 करोड़, बिजनेस कर रहे हैं तो 1 करोड़, प्रोफेशन कर रहे हैं तो 50 लाख, अगर उससे ज्यादा होता है तब 194I में TDS डिडक्ट होता है। और 194I की भी थ्रेशोल्ड लिमिट होती है 2.4 लाख। आई बिलीव ये बातें याद आ रही होंगी आपको। वेयर एज 194IB लगता है उस इंडिविजुअल या HUF के ऊपर जो रेंट पे करते हैं 50,000 रुपीज से ज्यादा का। जनरली ये हो सकता है कि आपका पर्सनल रेंट भी हो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप बिजनेस भी नहीं करते इंडिविजुअल या HUF, तब भी अगर आप रेंट पे कर रहे हैं तो भी TDS की इंप्लीकेशंस आ जाती हैं आपके ऊपर, अगर इसका मंथली रेंट 50,000 रुपीज से ज्यादा का है, क्योंकि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट चाहता है कि जो थोड़ी हाई वैल्यू ट्रांजेक्शन्स हैं वो हाईलाइट हो जाए उनके पास, वो उनके पास आ जाए रिकॉर्ड्स में कि हाँ ऐसी कुछ ट्रांजेक्शन्स हो रही हैं। और अगर ये किसी इंडिविजुअल का या HUF का बिजनेस का भी रेंट है तो भी यहाँ पर आ सकते हैं, प्रोवाइडेड उनका टर्नओवर 1 करोड़ या प्रोफेशन का टर्नओवर 50 लाख से ज्यादा का नहीं है। बिकॉज अगर ज्यादा का है तो we understand there is another section 194I।
क्वेश्चन नंबर फोर में बातें करेंगे सेक्शन 194 एम के बारे में। एम भी काफी मिलता जुलता सेक्शन है, इंडिविजुअल और एचयूएफ के ऊपर लगेगा। जिन लोगों का लास्ट ईयर का टर्नओवर वन करोड़ बिजनेस का या प्रोफेशन का फिफ्टी लाख से ज्यादा का नहीं है, या इनफैक्ट अगर आपके पर्सनल एक्सपेंसेस भी हैं तो भी वन नाइंटी फोर एम लग सकता है, क्योंकि यहाँ पर ट्रांजैक्शन बहुत ज्यादा अमाउंट की हो रही है। फिफ्टी लाख से ज्यादा का अगर आप किसी को पेमेंट कर रहे हैं इन रिस्पेक्ट टू, अगर आपने कोई कॉन्ट्रैक्ट वर्क दिया है किसी को या फिर प्रोफेशनल सर्विसेज के पैसे पे कर रहे हैं, याद आ रहा है वन नाइंटी फोर एम काफी इंपॉर्टेंट सेक्शन है ये भी। वन नाइंटी फोर एम तो प्रोफेशनल सर्विसेज के पैसे दिए हैं, कॉन्ट्रैक्ट के पैसे दिए हैं, या फिर किसी को कमीशन या ब्रोकरेज दिया है, या तो आपका ये पर्सनल एक्सपेंस था। अगर बिजनेस का था इंडिविजुअल और एचयूएफ तो आपका टर्नओवर लास्ट ईयर का ज्यादा नहीं था, वन करोड़ या फिफ्टी लाख से ज्यादा का नहीं था। बिकॉज अगर उससे ज्यादा का था तो we know we have another section like one ninety four C contract के लिए, या फिर one ninety four J professional services के लिए, याद आता है ना one ninety four J professional services के लिए, या फिर वन नाइंटी फोर एच कमीशन या ब्रोकरेज के लिए। और हम डिस्कस करेंगे इसी क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर फोर में one ninety four C, one ninety four C is payment to contractors. अगर ये आपका बिजनेस रिलेटेड, अगर आपने किसी को कॉन्ट्रैक्ट दिया है तो TDS डिडक्ट करते हैं। TDS का रेट क्या होता है? वन परसेंट भी हो सकता है वन नाइंटी फोर सी में और टू परसेंट भी होता है। वन परसेंट अगर डिपेंड करता है कॉन्ट्रैक्टर के ऊपर, जो रिसीवर है। If that person is an individual या एचयूएफ तो वन परसेंट, ठीक है। कोविड इंपैक्ट की वजह से उसको हम थ्री फोर्थ ही लेंगे, ठीक है। वन का थ्री फोर्थ हो जाएगा पॉइंट सेवन फाइव परसेंट, क्योंकि वन फोर्थ की ट्वेंटी फाइव परसेंट की आपको पता है रिलैक्सेशन है between the period fourteenth May twenty twenty till thirty first March twenty twenty one, बहुत लिमिटेड पीरियड के लिए। और हम बातें करेंगे वन नाइंटी फोर डबल ई के बारे में भी। नेशनल सेविंग स्कीम में अगर हमें वहां से इनकम मिलती है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज से ज्यादा की तो भी TDS डिडक्ट हो जाता है टेन परसेंट। कोविड इंपैक्ट की वजह से वो थ्री फोर्थ हो जाएगा सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। Question number five will discuss about one ninety four A, again interest other than securities के बारे में। वन नाइंटी फोर बी, one ninety four B क्या होता है? किसी गेम शो, क्विज वगैरह से जब आप पैसे जीतते हैं तो थर्टी परसेंट का TDS डिडक्ट हो जाता है वन नाइंटी फोर बी में। इनफैक्ट डबल बी में भी सेम प्रोविजन है, थर्टी परसेंट का TDS. अगर थ्रेशोल्ड लिमिट वन नाइंटी फोर बी की याद कीजिए या डबल बी की याद कर लीजिएगा, टेन थाउजेंड रुपीज से ज्यादा के अमाउंट के ऊपर थर्टी परसेंट TDS डिडक्ट होगा। कोविड इंपैक्ट की वजह से भी थर्टी परसेंट ही रहेगा, थ्री फोर्थ नहीं करना है, ठीक है। वन नाइंटी फोर डबल बी किस चीज का था? हॉर्स विनिंग, ठीक है। अगर आपकी हॉर्स रेसेस में विनिंग होती है तब आपको वन नाइंटी फोर डबल बी में प्रोविजन दोनों के ऑलमोस्ट सेम है, वन नाइंटी फोर बी और डबल बी के। और फिफ्थ क्वेश्चन में भी हम लोग दोबारा से वन नाइंटी फोर आई बी भी डिस्कस करेंगे, इंडिविजुअल एचयूएफ जब रेंट पे करते हैं फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ से ज्यादा का। क्वेश्चन नंबर सिक्स में I talk about TCS, tax collected at source, और स्पेसिफिकली दो नए सेक्शंस जो इंसर्ट हुए हैं, two zero six C one G insert हुआ है और one H, two zero six C one H insert हुआ है।
Two zero six one, two zero six C one, इस सेक्शन के नंबर याद ना रहना तो इट्स ओके। तो two zero six C one G होता है जब आप ओवरसीज रेमिटेंस करते हैं, सेवन लाख रुपीस से ज़्यादा की आपने देखी थी, या फिर ओवरसीज टूर ऑपरेटर के केस में वो TCS कलेक्ट करते हैं। One ninety, sorry, two zero six C, देखो मैं भी भूल रहा हूँ, two zero six C one H होता है अगर in case there is a seller, उनका लास्ट ईयर का टर्नओवर, प्रीसीडिंग ईयर का टर्नओवर अगर टेन करोड़ से ज्यादा का है और कोई बायर है उनसे पूरे साल में पचास लाख से ज्यादा की चीजें खरीदता है, तब हम TCS भी कलेक्ट करते हैं, उनका पॉइंट वन परसेंट रहता है। कोविड इंपैक्ट की वजह से point zero seven five percent हो जाएगा। याद आती हैं ये बातें? हाँ, मैं एक बार बता दूं, ये जो two zero six C one G और two zero six C one H आए हैं TCS के प्रोविजंस, ये फर्स्ट अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी ऑनवर्ड्स आए हैं, यानी कि फर्स्ट अक्टूबर से पहले, थर्टीएथ सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी से पहले ये TCS के प्रोविजंस नहीं थे, तब आप TCS कलेक्ट नहीं करेंगे। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन जल्दी से। Mister Ankit has a bank account with Kotak Mahindra Bank. The following are the details of his withdrawal from his account during the previous year twenty twenty one. तो इनकी विड्रॉल दी गई है, इशारा कर रहा है सेक्शन वन नाइंटी फोर एन की तरफ। अगर हमारी विड्रॉल, अगर वो थर्टी फर्स्ट जुलाई से, सॉरी फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी से पहले की है तो हम लोग को देखना है एक करोड़ से ऊपर, और जो फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी ऑनवर्ड्स है, फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी ऑनवर्ड्स है, वहां पर हमें देखना है होता है कि क्या रिटर्न, ठीक है, याद है ना आपको अमेंडमेंट आई थी इसमें, क्या पिछले तीन साल की रिटर्न जिसकी ड्यू डेट एक्सपायर हो चुकी हो जब आप विड्रॉ कर रहे हो। TDS कौन डिडक्ट करता है? बैंक, ठीक है, बैंक से जब आप पैसे विड्रॉ करते हैं तो विड्रॉल करते समय वो TDS डिडक्ट कर लेता है। तो फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी से पहले, बिफोर अमेंडमेंट, तो ये बोलता था कि वन करोड़ रुपीस से ज्यादा है तो टू परसेंट का TDS हम डिडक्ट करेंगे। बट फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद अगर आप पैसे विड्रॉ कर रहे हैं, फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद अगर आप विड्रॉ कर रहे हैं तो ये देखा जाएगा क्या आपकी पिछले तीन साल की रिटर्न, वो तीन साल देखे जाते हैं जिसकी ड्यू डेट एक्सपायर हो चुकी है। तो अगर वो रिटर्न टाइम से फाइल्ड है तो हम वन करोड़ वाले ही प्रोविजंस लगाते हैं, वन करोड़ के ऊपर टू परसेंट। अगर वो उसमें से कोई भी एक रिटर्न, एनी वन रिटर्न, कोई भी टाइम से फाइल नहीं हुई थी, लेट फाइल हुई थी, उस केस में हम लोग ट्वेंटी लाख के ऊपर ही टू परसेंट का TDS लगा देता है बैंक, और वन करोड़ के ऊपर फाइव परसेंट का TDS लगता है। चलिए देखते हैं इन्होंने कितना पैसा विड्रॉ किया है। तो डेट ऑफ विड्रॉल है फिफ्टीन फोर ट्वेंटी ट्वेंटी। अब देखो फिफ्टीन फोर ट्वेंटी ट्वेंटी तो ये फर्स्ट जुलाई से पुराना पीरियड है ना, तो यहाँ पर तो सिर्फ एक ही चीज थी, एक करोड़ से ज्यादा का अगर विड्रॉल हो रहा है तब हम TDS लगाएंगे। बट यहाँ पर तो विड्रॉल फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी से पहले विड्रॉल सिर्फ एट्टी लाख रुपीस का हुआ है, तो क्या एट्टी लाख रुपीस पर टैक्स लगाएंगे? द आंसर इज नो, इसके ऊपर कोई TDS नहीं लगेगा। अब एटीन नाइन ट्वेंटी ट्वेंटी को विड्रॉ हुआ फोर्टी लाख रुपीस। अब एटीन नाइन ट्वेंटी ट्वेंटी को विड्रॉ हुआ है, यानी कि जुलाई, फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी के पीरियड के बाद विड्रॉ हुआ है।
अब क्या इस 40 लाख के ऊपर TDS लगेगा या नहीं लगेगा, अब डिपेंड करता है इनकी रिटर्न्स के ऊपर। ठीक है, कौन सी रिटर्न देखनी है, ये जो 18 सितंबर 2020 है ना, ये कौन सा प्रीवियस ईयर है, दिस इज प्रीवियस ईयर 2021। अब सबसे पहले इसका लास्ट प्रीवियस ईयर देखिए, और लास्ट प्रीवियस ईयर की देखिए क्या उसकी ड्यू डेट, क्या उसकी ड्यू डेट एक्सपायर हो चुकी है या अभी एक्सपायर होना बाकी है। अगर एक्सपायर हो चुकी है तो फिर, फिर वो हमारे 3 साल के पीरियड में आएगा। अगर फॉर एग्जाम्पल इस डेट पर ड्यू डेट एक्सपायर नहीं हुई थी तो फिर उससे पहले वाले साल लेंगे आप, उसके पहले के 3 साल लेंगे। ठीक है, आई बिलीव ये बातें आपको पता है, हम लोगों ने चार्ट रिवीजन में भी डिस्कस की थी। तो अब देखना पड़ेगा, यहां पर आप देखिए कि इनकी रिटर्न का क्या स्टेटस है। तो लिखा हुआ है क्वेश्चन में, ही furnished all his return within due date, यानी कि ये अपनी सभी रिटर्न्स ड्यू डेट तक फाइल कर रहे थे। इसका मतलब ये 1 करोड़ वाले प्रोविजंस में आएंगे, 20 लाख वाला प्रोविजंस इनके ऊपर नहीं लगेगा। आई बिलीव ये बात क्लियर है। तो प्लीज मुझे बताइए, अगर ये 1 करोड़ के प्रोविजंस में आ रहे हैं तो 15/4/2020 को तो 1 करोड़ से ऊपर थे नहीं, यहाँ पर तो नो TDS. और 18/9/2020 को 40 लाख विड्रॉ करे हैं, क्योंकि हमें शुरू के 1 करोड़ पर तो कोई TDS नहीं लगाना है, तो 80 लाख पुराना था, इसमें से 20 लाख के ऊपर भी कोई TDS मत लगाइएगा अप टिल 1 करोड़, और 1 करोड़ से ऊपर जो नेक्स्ट 20 लाख रुपीस जा रहे हैं इन एक्सेस ऑफ 1 करोड़, उसके ऊपर TDS लगा दीजिएगा। 20 लाख के ऊपर 2%, ठीक है, 20 लाख के ऊपर 2% आ जाएगा। प्लीज ये पढ़ लीजिएगा, 20 लाख के ऊपर 2% का TDS आने वाला है। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइएगा। ठीक है, याद है ना आपको 194N काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने इसके यहाँ पर दो क्वेश्चंस लिए हैं। Mister Abhi maintain 2 bank accounts, one current account with ICICI Bank for his business and a saving account with HDFC Bank. सबसे पहले तो ये ध्यान दीजिए, whether it is current account और इट इज सेविंग अकाउंट, आप किसी भी अकाउंट से विड्रॉ करेंगे TDS के प्रोविजंस तो आएंगे। ठीक है, फर्स्ट चीज क्लियर हो गई। दूसरी बात, जितना अमाउंट आईसीआईसीआई बैंक से विड्रॉ हुआ है और जितना अमाउंट एचडीएफसी से विड्रॉ हुआ है, तो जब आप अपनी 20 लाख या 1 करोड़ वाली लिमिट देखते हैं तो क्या आप दोनों के विड्रॉल को ऐड करके देखते हैं? The answer is no. Please ICICI bank की ट्रांजैक्शंस को आप अलग रखिएगा, एचडीएफसी बैंक की ट्रांजैक्शंस को आप अलग रखिएगा। ऑब्वियसली आईसीआईसीआई बैंक को पता नहीं होगा कब एचडीएफसी से पैसा विड्रॉ होता है। सिंपल, बहुत प्रैक्टिकली समझ लीजिए बात। फॉर एग्जाम्पल आपके दो अकाउंट हैं, ठीक है, आईसीआईसीआई बैंक में और एचडीएफसी बैंक में। प्लीज बताइए, जब आप एचडीएफसी से पैसा विड्रॉ करते हैं तो एचडीएफसी से तो मैसेज आता है ना आपके पास मोबाइल फोन में कि इतना पैसा आपने विड्रॉ किया है। आईसीआईसीआई बैंक को पता चलता है क्या? नहीं। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर आप आईसीआईसीआई बैंक से पैसा विड्रॉ कर रहे हैं तो क्या दूसरे बैंक्स को पता चल जाता है? The answer is no.
तो ये बिल्कुल कॉमन सेंस की बात है कि जब आप आईसीआईसीआई बैंक से पैसा विड्रॉ करेंगे तो एचडीएफसी को कोई इन्फॉर्मेशन नहीं होगी, और जब एचडीएफसी से पैसा विड्रॉ होगा तो आईसीआईसीआई बैंक को कोई इन्फॉर्मेशन नहीं होगी। ये बैंक अपने लिए देखते हैं कि हमारे अकाउंट से कितना पैसा विड्रॉ हुआ है। तो प्लीज आईसीआईसीआई बैंक की ट्रांजैक्शंस को अलग रखिएगा, एचडीएफसी बैंक की ट्रांजैक्शंस को अलग सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। हाँ, एक और बात, अगर फॉर एग्जांपल आईसीआईसीआई बैंक ही होता और आईसीआईसीआई बैंक की डिफरेंट ब्रांचेस में हमारे अकाउंट होते तो उस केस में तो आप एग्रीगेट कर सकते थे, बिकॉज बैंक एक ही है, you understand, centralise banking system होता है। ओके, तो चलिए देखते हैं आईसीआईसीआई बैंक से। अब दूसरी बात याद रखिएगा, ठीक है, बिकॉज हमारा जो प्रीवियस ईयर है 2021, ठीक है, हमारे दिसंबर एग्जामिनेशन के लिए, उसके बीच में चेंजेस आए थे इस सेक्शन में, यानी कि फर्स्ट जुलाई 2020 ऑनवर्ड चेंजेस आए थे। तो फर्स्ट जुलाई से पहले तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वहां तो 1 करोड़ के प्रोविजंस लगेंगे, बट फर्स्ट जुलाई के बाद के जो विड्रॉल्स हैं उसमें अपनी रिटर्न्स वाला केस देखना पड़ेगा कि आप पिछले 3 साल के रिटर्न टाइम से फाइल हुई थी या लेट फाइल हुई थी। किसी भी एक साल की अगर लेट फाइल होगी ना तो उस केस में तो फिर 20 लाख वाले प्रोविजंस आने वाले हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है ना सबको? ओके, चलिए पहले आईसीआईसीआई बैंक का देखते हैं। आईसीआईसीआई बैंक से 15/4/2020 को 22 लाख विड्रॉ हुए। अब देखिए 15/4/2020 यानी कि फर्स्ट जुलाई से पुराना केस है, थर्टीएथ जून तक वाले केसेस हैं ये, तो यहाँ पर तो हम 1 करोड़ देखते हैं। तो इस 22 लाख पर कुछ भी TDS डिडक्ट नहीं करेगा बैंक, बैंक कोई TDS डिडक्ट नहीं करेगा, बिकॉज उस समय तो बैंक को सिर्फ 1 करोड़ वाले प्रोविजंस पता थे, तो 22 लाख पे तो कोई TDS डिडक्ट नहीं होगा। फिर 34 तो एचडीएफसी से आया, तो इसको तो अभी छोड़ देते हैं, अभी हम we are just talking about ICICI bank. 14/8/2020 को 26 लाख रुपीस विड्रॉ हुए। अब प्लीज बताइए क्या यहां पर TDS डिडक्ट होगा या नहीं होगा? अब बिकॉज ये फोर्टीन्थ अगस्त है, यानी कि फर्स्ट जुलाई के बाद वाला डेट आ रही है, यहां पर हमें ये चेक करना पड़ेगा, इस डेट पर यहां पर हमें ये चेक करना पड़ेगा कि पिछले 3 साल के रिटर्न का क्या स्टेटस है, और वो भी कौन से 3 साल, जिनकी ड्यू डेट एक्सपायर हो चुकी हो, जिनकी ड्यू डेट एक्सपायर हो चुकी हो। तो या तो आपको क्वेश्चन में डायरेक्टली ड्यू डेट गिवन होगा या आप अज्यूम कर लीजिएगा, थर्टी फर्स्ट जुलाई एज्यूम कर लीजिएगा, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर एज्यूम कर लीजिएगा, एज द केस में भी, ठीक है। जनरली अगर क्वेश्चन में गिवन हो जाती है ड्यू डेट, इन केस अगर नहीं है, जैसे मैंने इस क्वेश्चन में नहीं दिए लेट से। अब प्लीज बताइए अगर मैं इनकी ड्यू डेट थर्टी फर्स्ट जुलाई अज्यूम कर लेता हूँ कि जो नेक्स्ट ईयर का असेसमेंट ईयर आता है उनके थर्टी फर्स्ट जुलाई को रिटर्न इनकी जानी होती है, तो प्लीज बताइए बैंक देखेगा 14/8/2020 को, ये हमारा प्रीवियस ईयर कौन सा चल रहा है, प्रीवियस ईयर 2021 को विड्रॉ हुआ। सबसे पहले बहुत सिंपल है, सबसे पहले लास्ट प्रीवियस ईयर पर आ जाइए। लास्ट प्रीवियस ईयर है प्रीवियस ईयर 1920, यानी कि असेसमेंट ईयर 2021। तो प्रीवियस ईयर 1920 की ड्यू डेट क्या रही होगी, ड्यू डेट रही होगी थर्टी फर्स्ट, अगर हम थर्टी फर्स्ट जुलाई में मान लेते हैं, एज्यूम कर लेते हैं, या तो क्वेश्चन में गिवन होगी तो वो पिक कीजिएगा या एज्यूम कर लीजिएगा। तो अगर 1920 की ड्यू डेट रही होगी थर्टी फर्स्ट जुलाई 2020, पक्का, तो प्लीज मुझे बताइएगा क्या ये थर्टी फर्स्ट जुलाई एक्सपायर हो चुकी है इस दिन, जिस दिन विड्रॉ कर रहा है? Because TDS कब डिडक्ट करना है, जैसे विड्रॉ कर रहा है, ठीक है, जो भी जिसका बैंक अकाउंट, जो अकाउंट होल्डर है, जो पैसा विड्रॉ कर रहा है, at the time of withdrawal bank manager बोलेगा कि हम आपका TDS डिडक्ट करेंगे। तो प्लीज बताइए 14/8/2020 को क्या इनकी, अ, अ, ड्यू डेट निकल चुकी होगी thirty first July 2020? The answer is yes. इसका मतलब इसकी पीरियड की ड्यू डेट एक्सपायर हो चुकी है, ये वाला पीरियड आप ले सकते हैं। तो पिछले 3 साल कौन से लेंगे? Previous year 1920, previous year 1819, previous year 1718। अगर असेसमेंट ईयर की लैंग्वेज में बातें करेंगे तो वो भी आप आराम से आप जानते हैं। तो पिछले 3 साल देख लीजिएगा कि क्या इनकी रिटर्न टाइम से फाइल हो गई थी। अगर तीनों साल की रिटर्न टाइम से फाइल हो गई थी तो 1 करोड़ के प्रोविजंस लगेंगे असेसी के ऊपर। अगर किसी भी ईयर की रिटर्न लेट हुई थी, इन तीनों ईयर में से किसी भी ईयर की रिटर्न लेट थी, तो फिर 20 लाख के प्रोविजंस लगेंगे। तो यहाँ पर हमें देखना पड़ेगा कि हम 20 लाख वाले प्रोविजंस लगाएँ या फिर 1 करोड़ वाले प्रोविजंस लगाएँ। तो देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है इसमें। He furnished his return of income for assessment year 2021, यानी कि लास्ट वाला ईयर, एंड असेसमेंट ईयर 1920, उससे, उससे पहले वाला ईयर, ऑन और before the time prescribed under 139(1), 139(1 you understand due date का होता है रिटर्न फाइलिंग का। तो ये तो कहते हैं कि पिछले 2 साल वाली जो रिटर्न है, जो पिछले 2 साल हमें 3 साल लेने हैं, उसमें से पिछले 2 साल की रिटर्न तो टाइम से फाइल हुई थी। However, for assessment year 18-19 and assessment year 17-18, he has furnished his income, return of income belatedly, यानी कि उससे पहले के दो जो साल थे उसकी रिटर्न लेट फाइल हुई थी। इसका मतलब इतना तो हमें पता चल गया जो हमारे पिछले 3 साल हैं उसमें से 2 साल की रिटर्न ठीक थी, बट 1 साल की रिटर्न लेट थी। इसका मतलब इनके ऊपर 20 लाख वाले प्रोविजंस लगने वाले हैं। 20 लाख से जितना भी एक्स्ट्रा ये विड्रॉ कर रहे हैं उसके ऊपर 2% का TDS, और जब 100 लाख से एक्सेस हो जाएगा तो उसके ऊपर 5% का TDS. ठीक है, अब जल्दी से मुझे बताइए आईसीआईसीआई बैंक क्या करेगा इनसे। अच्छा, बैंक को कैसे पता चलता है, बैंक को कैसे पता चलता है कि क्या इनकी रिटर्न टाइम से फाइल हुई थी या नहीं हुई थी? वैसे तो आज इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ही इनको, अ, ये यूटिलिटी दे देता है, ठीक है, इनके स्क्रीन पर दिख जाता है कि रिटर्न टाइम से फाइल हुई थी या नहीं फाइल हुई थी। और साथ-साथ आज बैंक क्या करते हैं, वो आपसे डिक्लेरेशन भी ले लेते हैं। ठीक है, अगर आप इतना पैसा 1 करोड़ से ज़्यादा विड्रॉ करते हैं, 20 लाख से ज़्यादा विड्रॉ करते हैं, तो वो आपसे डिक्लेरेशन ले लेता है आजकल हर बैंक कि आपकी जो पिछले 3 साल की रिटर्न्स थी वो कब कब किस किस डेट पर फाइल हुई थी, तो बैंक को पता चल जाता है। ओके, अब प्लीज बताइएगा क्या यहाँ पर, अब तो हमें पता चल गया कि 20 लाख वाले प्रोविजंस लगने हैं और 20 लाख से ज्यादा का विड्रॉ ऑलरेडी पहले से ही हम 22 लाख का विड्रॉ कर चुके थे, यानी कि 20 लाख से ज्यादा का विड्रॉ असेसी कर चुका है। तो यहाँ पर प्लीज 26 लाख पर आप सीधा सीधा 2% का TDS लगा दीजिएगा। 26 लाख पर सर, सर सिर्फ क्या 6 लाख पर लगाएँगे, शुरू के 20 लाख छोड़ देंगे क्या? अरे शुरू के 20 लाख तो पहले से छूट चुके हैं, यानी कि पहले से ही वो 20 लाख से ऊपर तो पहले से जा चुका था। ठीक है, जब हमें यहाँ पर ले लिया उसने 15 अप्रैल 2020 को जब विड्रॉ किया होगा, ही इज ऑलरेडी अबव 20 लाख, तो 20 लाख तो ऑलरेडी छूट गए। तो आप इस पूरे 26 लाख पर 2% का TDS यहाँ पर बैंक लगा देगा। ठीक है, सबको समझ के।
सर क्या शुरू वाले 2 लाख पर भी लगाएगा? कुछ स्टूडेंट्स अगर मुझसे ये भी पूछ लें, फॉर एग्जाम्पल, क्या सर वो शुरू वाले जो 2 लाख है, बिकॉज यहाँ पर भी तो हम 20 लाख से ऊपर थे, बट फिर भी मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, 1 जुलाई 2020 के बाद ये प्रोविजंस आए थे, 20 लाख वाले प्रोविजन, उससे पहले तो 1 करोड़ वाले प्रोविजंस थे। तो इसका मतलब ये तो एक, जब ये 22 लाख विड्रॉ किए गए तो वो 1 करोड़ से ज़्यादा के नहीं थे, तो इसके ऊपर तो कोई TDS नहीं आएगा, बट यहाँ पर इस 26 लाख पर आ जाएगा। 26 लाख पर पूरा का पूरा 2%। क्या 28 लाख पर आएगा? बिल्कुल भी नहीं। 28 मैंने क्यों ले रहा हूँ, यहाँ के 2 लाख बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि उस समय तो 1 करोड़ के प्रोविजंस थे। तो यहाँ पे 26 लाख पर 2% आएगा, फिर 12.5 पर भी 2% आएगा, और जब तक हमारा टोटल क्यूमुलेटिव का टोटल 100 लाख से ऊपर नहीं जाता तो उसके ऊपर 2% आता रहेगा, 100 लाख से ऊपर जब जाएगा तो 5% आएगा। जैसे कि मैं आपको सॉल्यूशन में भी दिखा देता हूँ, इस तरीके से आप आईसीआईसीआई बैंक के लिए अलग बनाइएगा, एचडीएफसी के लिए अलग। 15/4/2020 को, अप्रैल 2020 को 22 लाख विड्रॉ हुए, इस समय तो कोई TDS नहीं आएगा बिकॉज उस समय तो प्रोविजन सिर्फ 1 करोड़ वाले थे, तो यहाँ पर तो कोई प्रोविजन, कोई TDS डिडक्ट नहीं होगा, नो TDS. 14/8/2020 को 26 लाख रुपीस विड्रॉ हुए। अब क्योंकि हमें पता चला कि पिछले 3 साल में से किसी एक साल की रिटर्न अगर लेट गई थी, 1 साल, 2 साल, 3 साल, किसी की भी रिटर्न लेट गई थी, तो 20 लाख के प्रोविजंस लगते हैं। अब यहाँ पर तो 26 लाख पर पूरे के पूरे ऊपर आप 2% का TDS लगा दीजिएगा, पूरे का 26 लाख के ऊपर। अच्छा, टोटल कितना हो गया? टोटल हुआ 22 और 26, क्यूमुलेटिव हुआ 48। बट क्या 28 के ऊपर लगाएंगे या 26 के ऊपर लगाएंगे? दोबारा सर पूछ रहा हूँ, 26 के ऊपर लगाएंगे, क्यों? यहाँ के 2 लाख तो लेने ही नहीं ना आपको, यहाँ के 2 लाख आपको लेने नहीं, क्योंकि उस समय तो 1 करोड़ के प्रोविजंस थे। तो फिर बाद में 12.5 लाख विड्रॉ करे, टोटल अभी 60.5 हो रहा है, तो 2% ही लगेगा इस 12.5 पर। 17.1 पर भी आप 2% ही लगाइएगा, क्योंकि अभी भी 100 लाख से ऊपर नहीं हुआ क्यूमुलेटिव। 29.4 जब आपने विड्रॉ करे, टोटल हो गया 107। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पर 100 लाख से ऊपर चला गया, यानी कि जब जैसे ही आपने 29.4 लाख विड्रॉ किए तो आपका 100 लाख से आप ऊपर चले गए। कितना ऊपर चले गए? 7 लाख ऊपर चले गए। तो इसका मतलब समझ में आया कि 29.4 में से जो 7 लाख है उसके ऊपर तो 5% का TDS आएगा, और जो बाकी रिमेनिंग अमाउंट कितना है इसमें से कितना बचा 22.4, इसके ऊपर आप 2% लगा, लगा देंगे। और 8.5 तो ऑब्वियसली आप 1 करोड़ के ऊपर जा चुके हैं, 100 लाख के ऊपर, इस 8.5 लाख पर तो सीधा सीधा 5% आ जाएगा। ठीक है, एचडीएफसी बैंक का देख लीजिए अलग, तो यहाँ पर मैंने समरी दी है कि टोटल TDS कितना आएगा। एचडीएफसी बैंक का देख लीजिए, पहले तो 34 2020 को 12.5 लाख विड्रॉ हुआ है, ये तो जुलाई से पुराना वाला है, तो यहाँ पर तो 1 करोड़ का प्रोविजन होता है, यहाँ पर तो कोई TDS नहीं आएगा, यहाँ पर प्लीज़ कोई TDS मत लाइएगा। फिर 15/9/2020 यानी कि जुलाई के बाद वाला प्रोविजन आ गया, और क्योंकि इनके ऊपर 20 लाख वाला सिनेरियो लग रहा था, रिटर्न टाइम से फाइल नहीं थी, तो यहाँ पर 16 लाख रुपीस विड्रॉ करें, 16 लाख रुपीस विड्रॉ करें, तो 16 को छोड़ दें क्या पूरा, सर 20 से कम है। अरे देखिए आपने पूरे साल में कितना विड्रॉ कर चुके हैं, ऑलरेडी 12.5 कर चुके हैं, 20 लाख तक कोई TDS नहीं आएगा, यानी कि 12.5 तक शुरू वाला तो TDS था ही नहीं, उसके बाद 20 तक आने के लिए मुझे 7.5 इसमें और ऐड करना पड़ेगा, यानी कि 12.5 और 7.5, 20 लाख हो जाएगा ना। तो 16 में से आप 7.5 को तो हटा दीजिए क्योंकि उसके ऊपर तो कोई TDS आएगा नहीं, बिकॉज वहां तक तो हम 20 लाख तक ही पहुंचे हैं। और फिर ओवर एंड अबव, तो 16 में से 7.5 हटा दीजिए तो बाकी कितना बचेगा, 8.5। 8.5 लाख के ऊपर 2% का TDS, और फिर 18.1 के ऊपर भी 2% का, क्योंकि अभी आप 100 लाख से ऊपर तो जा नहीं रहे हैं। तो आई बिलीव ये समझ में आ गया होगा आपको। 194N काफी इंपॉर्टेंट सेक्शन है, दैट इज द रीजन कि मैंने कुछ दो क्वेश्चंस ले लिए, एक नहीं लिया, दो क्वेश्चन ले लिए इसके। क्वेश्चन नंबर 3 पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 जैसे क्वेश्चंस ना आपको एग्जाम्स में अक्सर मिलते हैं। एक्चुअली क्या होता है कि पहले ये बोल, अ, सिंपल बोल देते हैं, दो तीन, अ, केसेस दे देते हैं और पूछते हैं हमसे क्या TDS की इंप्लीकेशंस आएंगी या नहीं आएंगी। ठीक है, अगर नहीं आएंगी तो क्यों नहीं आएंगी, रीजंस पूछते हैं, आएंगी तो कितनी आएंगी, कौन सा सेक्शन लगेगा और आपको कितना TDS डिडक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, TDS या TCS जो भी केस है। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको क्वेश्चन नंबर 3 जैसे काफ़ी एग्जाम्स में मिल जाते हैं। मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ कि अगर इन केस सेक्शन के नंबर आप एग्जाम में भूल जाएं, जो नॉर्मल है, जो अक्सर होता है, ठीक है, इसमें कोई घबराने की बात नहीं है सर मेरे साथ ऐसा क्यों हो गया, सबके साथ होता है। ठीक है, इन केस, ठीक है, जिसने बहुत अच्छे से याद करें वो अलग बात है, बट मैक्सिमम केस में अगर मैं नॉर्मल एक एवरेज स्टूडेंट के बारे में बातें करता हूँ, ठीक है, जैसे कि मैं एक एवरेज स्टूडेंट हूँ, तो अगर, आ, आप मुझसे बातें करेंगे या फिर नॉर्मल में अगर बातें करूँ, तो अगर सेक्शन के नंबर आप भूल जाएं तो it's okay, but you should know the provisions. आपको प्रोविजंस तो पता होने चाहिए। तो प्रोविजंस लिख दीजिएगा अपनी प्लेन लैंग्वेज में, ऐसा नहीं है बिल्कुल बुकिश लैंग्वेज, आपको लॉ की लैंग्वेज लिखनी है, no, that is not required. Normal plain language में आप लोग प्रोविजन लिख दीजिएगा। लिखा हुआ है, अब लिखा हुआ है examine and explain the TDS implication in the following cases along with reasons thereof, assuming that deductions deductee are residents, deductee resident है मतलब जिस, जिसका हम TDS डिडक्ट कर रहे हैं वो रेसिडेंट है, and having a PAN which they have duly furnished to the respective deductor, और उन लोगों ने पैन नंबर भी फर्निश कर दिया है। ठीक है, ये बात इन्होंने यहाँ पर क्यों लिखी कि उन लोगों ने पैन नंबर फर्निश कर दिया है, बिकॉज अगर उन लोगों ने पैन नंबर अपना फर्निश नहीं किया होता, उस केस में आप जानते हैं एक सेक्शन होता है टू जीरो सिक्स डबल ए, ठीक है, सेक्शन का नंबर ना याद रहे, ओके, बट ये सेक्शन, अच्छा इतना सबको प्रोविजन पता होगा कि अगर कोई सामने वाला व्यक्ति जिसका TDS हम डिडक्ट करते हैं, अगर उसने अपना पैन नंबर फर्निश नहीं किया है, तो उस केस में हम उसका TDS का रेट क्या लगा देते हैं, जो भी उस सेक्शन का एग्जिस्टिंग रेट है, जो भी उस सेक्शन का एग्जिस्टिंग रेट है, या 20% विच एवर इज हायर लगा देते हैं। ठीक है, याद आ गया आपको। बट हाँ, एक सेक्शन है 194 ओ, वो ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट वाला, वहां पर हम एग्जिस्टिंग रेट या 20%, 20% नहीं लगाते, उस केस में हम 5% लेते हैं। बट बाकी जो सभी सेक्शंस है उसमें एग्जिस्टिंग रेट या 20% विच एवर इज हायर। 194 ओ में जो ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट वाला सेक्शन है उसमें एग्जिस्टिंग रेट और 5% लगाते हैं। एक और नया सेक्शन आया 194 क्यू, बट वो नेक्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए है, जिन लोग एग्जाम 2022 में है, अमेंडमेंट आके कुछ सेक्शन इंसर्ट हुए हैं। 194 क्यू में भी ऐसी 5% वाली बात है, अभी छोड़ देते हैं, ठीक है, अभी काम की नहीं है हमारे। ओके, फर्स्ट पॉइंट, तो हमें बताना है कि TDS आई की इंप्लीकेशंस आएंगी या नहीं आएंगी। Mister Vimal received a sum of 10,20,000 rupees on 28/2/2021 as a premature withdrawal from employee provident fund scheme before continuous service of 5 years. अब हम लोग जानते हैं सेक्शन 192A, ठीक है, पीएफ से अगर आप पैसा विड्रॉ करते हैं तो उसके ऊपर हम TDS लगाएंगे। अब मैं एक बहुत सिंपल सी बात बोल रहा हूं, बहुत सिंपल सी बात समझ लीजिएगा। देखिए TDS बिल्कुल नॉर्मल बात, नॉर्मल बात है ये। TDS के प्रोविजंस तब लगते हैं जब इनकम टैक्सेबल हो। I am repeating, example देके समझाता हूं। अच्छा, फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे कहीं से एग्रीकल्चर इनकम मिल रही है, मान लेते हैं आप ना मुझे एग्रीकल्चर इनकम पे कर रहे हो, and we understand agriculture income is exempt. अगर एग्रीकल्चर इनकम एग्जेम्प्ट है और मैं आपसे पूछूं कि इसके ऊपर कितना TDS आएगा, आप बोलेंगे सर क्या कैसी बातें कर रहे हैं, ये तो इनकम ही एग्जेम्प्ट है। समझ रहे हो सब लोग? ठीक है, ऐसी मतलब जो इनकम एग्जेम्प्ट होती है उसके ऊपर TDS के प्रोविजंस हो ही नहीं सकते, ठीक है, उसके ऊपर हो ही नहीं सकते। अब ये बात मैं क्यों बोल रहा हूं, because जब पीएफ से, आरपीएफ से पैसा विड्रॉ होता है तो जनरली वो एग्जेम्प्ट होता है। जब पीएफ से पैसा विड्रॉ होता है तो वो एग्जेम्प्ट होता है। और हम लोग ये भी जानते हैं कि वो एग्जेम्प्ट कब होता है पैसा, जब अगर 5 साल के बाद अगर आप विड्रॉ करते हैं वहां से, ठीक है, 5 साल की कंटिन्यूस सर्विस के बाद अगर वो पैसा विड्रॉ होता है तो वो एग्जेम्प्ट होता है। अगर इससे पहले विड्रॉ करें तो टैक्सेबल होता है। और अगर वो एग्जेम्प्ट होगा, समझ लीजिए दोबारा से, अगर 5 साल के बाद पैसा विड्रॉ कर रहे हैं तो वो वैसे ही वो एग्जेम्प्ट है, कितना TDS आएगा? TDS ही नहीं आएगा। मेरा एग्जाम्पल एग्रीकल्चर इनकम वाला, अगर मुझे एग्रीकल्चर इनकम मिलती है तो कितना TDS आएगा? ऑब्वियसली नहीं आएगा। यानी कि जो इनकम एग्जेम्प्ट होती है उसके ऊपर TDS के प्रोविजंस आ ही नहीं सकते, ठीक है। तो यहां पर अगर ये 10.2 लाख रुपीस 5 साल के बाद मिलते हैं तो कितना TDS आता? बिल्कुल भी नहीं आता उस केस में। अब ये 5 साल से पहले ही आपने विड्रॉ कर, कर लिया, ठीक है, एसएससी ने विड्रॉ कर लिया, तो अब तो TDS आने वाला है ना, 192A का TDS लगा देंगे। बट कुछ एक्सेप्शंस भी हैं। अगर 5 साल से पहले विड्रॉ कर रहे हैं, रीजन क्या था, ठीक है, एम्प्लॉय को टर्मिनेट करना पड़ा, वो फिजिकली हैंडीकैप्ड हो गया था, ठीक है, या कोई और प्रॉब्लम थी, तो उस केस में, उस केस में हम लोग कहते हैं कि फिर भी वो एग्जेम्प्ट रहेगा। यहां पर ये लिखा हुआ है कि उससे 5 साल पहले तो आ, पैसे हमने निकाले, but on account of termination of employment due to ill health, यानी कि हमारी एक्सेप्शन में कवर्ड हो जाता है। इस केस में भी ये पैसा एग्जेम्प्ट रहेगा। तो क्या 192A का आप यहां पर TDS लगा पाएंगे? The answer is no. I understand 5 साल से पहले विड्रॉल हो रहा है, बट क्योंकि एक्सेप्शन में कवर्ड हो रहा है, that is the reason कि यहाँ पर TDS के इंप्लीकेशंस नहीं आएंगी, ठीक है। ये बात लिख दीजिएगा। सेक्शन का नंबर याद आए तो बहुत अच्छी बात है, 192A नहीं आए तो इट्स ओके, परफेक्टली फाइन, आगे बढ़ जाइएगा क्वेश्चन पेपर में, ठीक है। मेनली आपका फोकस होना चाहिए कि आपको पूरा का पूरा पेपर अटेम्प्ट करना है अच्छे से, तो रुक, रुकना कहीं पर नहीं है, ठीक है, रुकना बिल्कुल भी नहीं है। प्लीज आपका पेन चलते रहना चाहिए, ठीक है। ये बिल्कुल सिंपल रूल है पास होने का।
घबराइएगा कुछ नहीं, ठीक है, घबराने की कोई बात नहीं होती, आगे चलते रहिए। ये मत देखिए कि अरे पुराना क्वेश्चन छूट गया, क्या हो गया, कुछ भी नहीं हुआ है, कुछ भी नहीं होता है, सबके साथ ऐसा होता है। मैं कह रहा हूँ हंड्रेड परसेंट स्टूडेंट्स के साथ ऐसा होता है, पर प्लीज जो आगे चलता रहता है ना वही पास हो जाता है, ठीक है, आपको करते रहना है बस। आगे second point, Indian Bank sanction and disburse the loan of 12 crore rupees to ABC Limited. अच्छा, अब हुआ क्या यहाँ पर, एक एबीसी लिमिटेड है, इसने लोन लिया, किससे, बैंक से, बैंक से इसने लोन लिया है, ठीक है, क्या नाम है बैंक का, इंडियन बैंक। अब हमें पता है कि इंडियन बैंक ने पैसा दिया, एबीसी लिमिटेड अब इनको इंटरेस्ट पे करेगा, ठीक है, इंटरेस्ट ऑन लोन है। अब we understand there is a section 194A, ठीक है, 194 होता है इंटरेस्ट का, इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज का तो 193 होता है, डिबेंचर इशू करे हैं और इंटरेस्ट पे कर रही है कंपनी तो 193 में TDS डिडक्ट करती है, या फिर बॉन्ड्स वगैरह के ऊपर 193 में आता है। But interest other than securities कोई दूसरा लोन वगैरह लिया है तो 194A आता है। बट हम ये भी जानते हैं कि अगर असेसी आप किसी को, ठीक है, आप सोर्स, अगर आप इंटरेस्ट पे कर रहे हो, यहाँ पर सोर्स कौन है, ABC limited, ABC limited interest pay कर रहा है किसको, बैंक को, बैंक की इनकम हो रही है। बट कभी भी आप अगर बैंक को, गवर्नमेंट को पैसा पे कर रहे हैं इंटरेस्ट का, तो उस केस में TDS के प्रोविजंस नहीं आएंगे। तो यहाँ पर एबीसी लिमिटेड ने, एबीसी लिमिटेड ने लोन लिया और वो बैंक को, इंडियन बैंक को अगर इंटरेस्ट पे कर रहे हैं या इंटरेस्ट के नेचर की कुछ चीजें पे कर रहे हैं, तो उस केस में TDS की डिडक्शंस नहीं आती है, TDS डिडक्ट मत कीजिएगा। तो लिखा हुआ है कि इंडियन बैंक ने सैंक्शन किया लोन और डिस्पर्स कर दिया 12 crore rupees to ABC Limited on 31/12/2020, ठीक है। ABC Limited paid a sum of 1,20,000 rupees as a service fees to Indian Bank. Service fees भी इंटरेस्ट की डेफिनेशन में ही आती है, तो इस केस में अगर ABC Limited service fee pay कर रहा है in the nature of interest, ठीक है, तो यहां पर भी 1.2 लाख रुपीस जो हम बैंक को पे कर रहे हैं, प्लीज इसके ऊपर भी TDS डिडक्ट मत कीजिएगा, तो यहां पर भी नहीं आएगा। Third point, Suresh working in a private company is on deputation for 5 months, इनको कहीं पर भेजा गया है, ठीक है, 5 महीने के लिए इनको कंपनी ने इनको कहीं पर भेजा। सुरेश कौन है, working in a company, salaried person होंगे ये, ठीक है, अक्टूबर से लेकर फरवरी में इनको भेजा गया at Mumbai, where he pays a monthly house rent of rupees 32,000 for those 5 months, totaling 160. 32,000 into 5 months का करा, करेंगे तो 1,60,000 का रेंट इन्होंने पे किया है। Rent is paid by him on the first day of relevant month. और पूछा गया कि इसके ऊपर TDS की इंप्लीकेशंस आत-, आती हैं। अब ये बातें कर रहे हैं हमसे 194 आई की, पहले बताओ 194 आई यहाँ पे रेफर हो रहा है या 194 आई बी हो रहा है? सर आई बी हो रहा है वैसे तो, क्योंकि आई में तो बिजनेस के से रिलेटेड रेंट होते हैं, अगर बिजनेस से रिलेटेड रेंट होते हैं, अगर इंडिविजुअल या एच यू एफ भी पे कर रहा है बिजनेस से रिलेटेड है और उसका लास्ट ईयर का टर्नओवर 1 करोड़ या प्रोफेशन का 50 लाख से ज्यादा है तो 194 आई आता है। तो यहाँ पे 194 आई तो हो नहीं सकता क्योंकि बिजनेस रिलेटेड तो है नहीं, यहाँ पे तो सुरेश है, वो सैलरीड असेसी है, वो अपने घर का रेंट पे कर रहा है, तो हम यहाँ पे 194 आई बी की बातें कर रहे हैं, ये बात क्लियर है। दूसरी बात, ध्यान दीजिएगा, मैक्सिमम रेंट 194 आईबी में ये कहता है कि अगर आपका मैक्सिमम नहीं मिनिमम, अगर पचास हजार रुपए से अगर आप ज्यादा का रेंट पे कर रहे हो तब 194 आईबी आता है। सर यहाँ पे तो वन लाख सिक्सटी थाउजेंड, पचास हजार से ज्यादा है, प्लीज मंथली रेंट लेना है आपको, ठीक है, ठीक है, मंथ का या पार्ट ऑफ द मंथ का अगर वो पचास हजार से ज्यादा है तब आता है आईबी यहाँ पर। बट यहाँ पर मंथली रेंट 32,000 है। प्लीज कंफ्यूज मत होकर आइएगा, आप सीधा ये मत बोल दीजिएगा सर 160 है, पचास हजार से ज्यादा है तो TDS डिडक्ट करेंगे। प्लीज मंथली रेंट लीजिएगा यहाँ पर। तो मंथली रेंट अगर पचास हजार से ज्यादा होता तो मैं बोल देता TDS डिडक्ट कीजिए। और TDS कहाँ पे डिडक्ट कब होता है? लास्ट वाले मंथ में, ठीक है, लास्ट वाले मंथ में अगर ईयर एंड हो रहा है तो मार्च में कीजिएगा, या फिर अगर फॉर एग्जांपल हमने दो तीन महीने के लिए लिया है ड्यूरिंग द मंथ, और जो भी आपका लास्ट मंथ ऑफ टेनेंसी होता है वहां पे TDS डिडक्ट होता है, ठीक है। तो इस केस में तो TDS डिडक्ट नहीं हो पाएगा बिकॉज पचास हजार जो मंथली रेंट है उसकी लिमिट से कम ही रेंट है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आप आंसर पढ़ लीजिएगा, ये आपको फाइल Telegram पे मिल जाएगी, ठीक है, लिंक Telegram का डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाके ले लीजिएगा। Question number 4, state in brief the almost same pattern का क्वेश्चन है। चलिए फटाफट हम केसेस पर आ जाते हैं, क्या TDS की इंप्लीकेशंस आएंगी या नहीं आएंगी। Sanjay, a resident Indian individual not deriving any income from business or profession, makes payment of 12 lakh in January 21, 20 lakh in February, 20 lakh in March to Mohan, a contractor, for reconstruction of his residential house. देखो साफ साफ दिया गया है कि हम कंस्ट्रक्शन के लिए पैसा पे करते हैं और ये हमारा कोई बिजनेस नहीं है, हम अपने रेसिडेंशियल हाउस के लिए, यानी कि यहाँ पर ये लोग रेफर हो रहा है 194M वाला सेक्शन। जब आप किसी कॉन्ट्रैक्ट के लिए पैसा देते हैं, इंडिविजुअली एचयूएफ, अगर आप किसी कॉन्ट्रैक्ट के लिए पैसा देते हैं, ठीक है, 194C लगेगा क्या? नहीं, अगर वो आपका बिजनेस से रिलेटेड है, कंपनी ने किसी को कॉन्ट्रैक्ट दिया है, ठीक है, पार्टनरशिप फर्म ने दिया तो 194C। इंडिविजुअल और एचयूएफ ने लिया दिया है तो 194C भी आ सकता है क्या? हाँ आ तो सकता है, प्रोवाइडेड वो आपके बिजनेस से रिलेटेड आपने कॉन्ट्रैक्ट दिया है। दूसरा, लास्ट ईयर का टर्नओवर 1 करोड़ बिजनेस का या फिर प्रोफेशन का 50 लाख से ज्यादा था तो 194C लगता है। बट अगर ऐसा नहीं था, या तो ये आपका पर्सनल खर्चा है या फिर ये आपका बिजनेस का भी है, बट आपका लास्ट ईयर का टर्नओवर इतना नहीं था 1 करोड़ या 50 लाख, तो भी आप 194M में आ सकते हैं यहाँ पर। तो प्लीज बताइए यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट 194M में क्या चीजें आती हैं? कॉन्ट्रैक्ट के पैसे दिए हों, प्रोफेशनल सर्विसेज के दिए हों, या फिर आपने कमीशन या ब्रोकरेज के पैसे दिए हो 50 लाख रुपए से ज्यादा। यहाँ पर पर्सनल नेचर के एक्सपेंसेस के ऊपर भी TDS के प्रोविजंस इनकम टैक्स ने क्यों बोले? क्योंकि बहुत हाई वैल्यू ट्रांजैक्शंस हो रही हैं। 50 लाख से ज्यादा की अगर आप पेमेंट कर रहे हैं, हाई वैल्यू ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं, तो हम देखना चाहते हैं जो रिसीवर है उसको पैसे मिल रहे हैं तो हम उसके ऊपर नजर रखना चाहते हैं। That is the reason income tax department कहता है कि इसके ऊपर आप TDS लगा दीजिएगा। तो क्या यहाँ पे 50 लाख से ज्यादा हो रहा है? 12 प्लस 20 प्लस 20, पूरे साल में तो 50 लाख से ऊपर हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है, 52 लाख हो रहा है, तो 52 लाख के ऊपर आप TDS लगा दीजिएगा। कितना? 5% होता है ना 194M में, और अगर हमारा कोविड इंपैक्ट के बीच में हुआ होता है तो इसका 3/4 कर देंगे, मतलब इसका 3.75 आएगा फिर तो। और ऑब्वियसली यहाँ पर जनवरी 21, फरवरी 21, मार्च 21, मार्च 21 में जाकर 50 लाख से ऊपर हो गए हैं तो ऑब्वियसली यहाँ पर, अ, 3/4 लीजिएगा आप, ठीक है। तो यहाँ पर आप three four, three point seven five percent आ जाएगा 52 लाख के ऊपर, 1,95,000 का TDS डिडक्ट होगा, ठीक है। क्लियर हो गया, इजी बातें हैं। Second point, ABC Limited makes the payment of 1,50,000 to Zaheer, an individual transporter who owned 6 goods carriage vehicle throughout the previous year. He does not furnish his PAN number. अच्छा, अब बातें कर रहे हैं कि ABC Limited ने किसी कॉन्ट्रैक्टर को, ट्रांसपोर्टर को, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट दे दिया ट्रांसपोर्टेशन के लिए। 194C की बातें हो रही हैं, 194C की। पहले मुझे बताओ 194C, एक मिनट ये छोड़िए, 194C रिवाइज करते हैं। पहले मुझे बताइए 194C में रेट ऑफ TDS क्या होता है, नॉर्मल रेट बताइएगा सर। 1 भी होता है और 2 भी होता है, ठीक है, वो कोविड इंपैक्ट की वजह से 3/4 हो जाएगा इसका, पर जनरल रेट 1% और 2% होता है। 1% कब होता है 194C? जब जो रिसीवर है, जो कॉन्ट्रैक्टर है, इनकेस वो एक इंडिविजुअल और एचयूएफ है तो 1%, अदर देन इंडिविजुअल और एचयूएफ है तो 2%। ये बात याद आ गई है, ठीक है। थ्रेशोल्ड लिमिट क्या होती है सर? अगर सिंगल कॉन्ट्रैक्ट है तो 30,000 की थ्रेशोल्ड लिमिट होती है, बट अगर बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट्स हैं और उनका एग्रीगेट 1 लाख से ऊपर चला जाए तब भी हम TDS डिडक्ट करते हैं, 1 और 2 एज द केस में भी। डिपेंड करता है पेयर के ऊपर, जो पे कर रहा है उसके ऊपर, या जो रिसीवर है, जो रिसीवर है, जो कॉन्ट्रैक्टर है जिसको हमने कॉन्ट्रैक्ट दिया है। ओके, दूसरी बात, अगर ट्रांसपोर्टर के बिजनेस के बारे में हम ये जानते हैं कि अगर ट्रांसपोर्टर को कॉन्ट्रैक्ट दिया जाता है और अगर उससे हम एक डिक्लेरेशन लेते हैं कि आपके पास अगर 10 गुड्स व्हीकल से ज्यादा नहीं है, प्लस उसका पैन नंबर भी लेते हैं, ठीक है, दो चीज दोबारा से रिपीट कर रहा हूं। अगर वो हमें डिक्लेरेशन देता है कि सर मैं 10 से ज्यादा गुड्स व्हीकल किसी भी समय मेरे पास नहीं थे, प्लस मैं अपना पैन नंबर भी आपको फर्निश कर रहा हूं, उस केस में हम TDS नहीं लगाते, उस केस में हम TDS नहीं लगाते। बट अगर उसके पास 10 से ज्यादा व्हीकल्स थे या फिर अगर वो अपना पैन नंबर ना दे तो फिर तो हम TDS लगाने वाले हैं। तो यहां पर लिखा हुआ है कि उसके पास 10 से ज्यादा व्हीकल्स तो नहीं थे, चलिए ये अच्छी बात है, but he does not furnish his PAN number, उसने अपना पैन नंबर फर्निश नहीं किया, तो इस केस में तो हम TDS लगाने वाले हैं। कितना, 1 और 2, या फिर पैन नंबर फर्निश नहीं हुआ है, यहाँ तो पैन नंबर फर्निश नहीं हुआ है, तो जो एग्जिस्टिंग रेट है या 20% विच एवर इज हायर, तो यहाँ पे तो 20% ही आ जाएगा। तो एग्जिस्टिंग रेट तो 1 और 2 होते हैं। अच्छा मुझे बताओ यहाँ पर आता कौन सा, 1 या 2? अगर आता भी तो नॉर्मल अगर आता तो सर एबीसी लिमिटेड कंपनी है तो 2 आता, नहीं, एबीसी लिमिटेड के ऊपर डिपेंड नहीं करता, डिपेंड करता है कॉन्ट्रैक्टर कौन है, ठीक है, रिसीवर कौन है। रिसीवर जहीर है, who is an individual, 1% आता। कोविड इंपैक्ट की वजह से होता तो 0.75 कर देते उसको, बट क्योंकि यहां पर तो 20% आएगा सीधा सीधा, पैन नंबर फर्निश नहीं हो रहा है। Third point, Shrimati Kaveri receive 5000 rupees on 17 April 2020 from deposits in national savings scheme account. हम लोग जानते हैं 194 डबल ई की बातें होती हैं यहाँ पर। 2500 से ज्यादा की अगर इनकम हो रही है तो TDS डिडक्ट होता है at a rate of 10%। Covid impact की वजह से 7.5% हो जाएगा, वो 3/4 हो जाएगा। बट क्योंकि ये 17 अप्रैल 2020 है और कोविड इंपैक्ट वाला का डेट क्या थी हमारी, 14 मई 2020 से लेकर 31 मार्च याद है ना आपको, 2021 तक। तो ये इस डेट में तो बीच में है नहीं, उससे पहले ये अप्रैल के मंथ में था, तो 10 ही लीजिएगा, 3/4 मत कीजिएगा। तो 5000, ढाई हज़ार से ज़्यादा की थ्रेशोल्ड लिमिट होती है यहाँ पर, 5000 के ऊपर 10% लगा दीजिएगा, ठीक है, कर लेंगे ना, 5000 के ऊपर 10%, 500 rupees. Come to next question, directly मैं यहाँ पर आ रहा हूँ फर्स्ट पॉइंट पर। A sum of 42,000 has been credited as interest on recurring deposit by a banking company to the account of Mr. Hassan. हो क्या रहा है यहाँ पर, बैंक आपको इंटरेस्ट पे कर रहा है, किसको, हसन को इंटरेस्ट पे कर रहा है। अब आप जानते हैं हम लोग सेक्शन डिस्कस कर रहे हैं 194A, जब बैंक वगैरह हमें इंटरेस्ट पे करते हैं, ठीक है, तो 194A में आ जाता है ये, ठीक है, इंटरेस्ट अदर देन सिक्योरिटीज जब आता है, तो क्या बैंक TDS डिडक्ट करता है? तो आंसर इज यस करता है सर। बैंक हो या पोस्ट ऑफिस हो या फिर कोऑपरेटिव बैंक हो, अगर वो आपको इंटरेस्ट दे रहे हैं 40,000 रुपीज से ज्यादा का, तब वो TDS डिडक्ट करते हैं 10%, ठीक है। कोविड इंपैक्ट की वजह से वो 7.5% हो जाएगा, 40,000 रुपीज से ज्यादा का। तो इस केस में हसन को इंटरेस्ट मिल रहा है 42,000 रुपीज, तो क्या TDS की प्रोविजंस आएंगे यहाँ पर? द आंसर इज यस, आ जाएंगे। बट प्लीज ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर एक और बात दी गई है कि हसन की एज 63 इयर्स थी। नाउ वी आल्सो अंडरस्टैंड कि अगर बैंक, पोस्ट ऑफिस या कोऑपरेटिव बैंक अगर इंटरेस्ट देता है तो 40,000 की लिमिट रहती है, बट इन केस वो सीनियर सिटीजन है, रेसिडेंट सीनियर सिटीजन के लिए 50,000 की लिमिट होती है। तो इस केस में because Hasan is a, uh, senior citizen, sir resident नहीं लिखा, हम जनरली एज्यूम करते हैं कि रेसिडेंट ही है यहाँ पर एसएससी, ठीक है। अगर नॉन रेसिडेंट होगा तो स्पेसिफिकली मेंशन होता है क्वेश्चन में, अदरवाइज हम हमेशा रेसिडेंट ही एज्यूम करते हैं। तो बिकॉज एज 60 से 60 से अबव है, तो इस केस में 50,000 की लिमिट लगने वाली है, और क्योंकि 50,000 रुपीज से कम है तो TDS डिडक्ट नहीं होगा। अगर ये एज इनकी 59 इयर्स तक होती तो फिर तो TDS की इंप्लीकेशन आ जाती। सर किसके ऊपर आती है? 2000 के ऊपर आती है, पूरे 42, पूरे 42,000 के ऊपर आ जाती। Second point, Miss Shweta won a lucky draw prize of 21,000। Simple आप जानते हैं 194B लगता है इस केस में, 30% का TDS डिडक्ट हो जाता है। और थ्रेशोल्ड लिमिट क्या होती है? 10,000 से ज्यादा का अगर अमाउंट आपको मिल रहा है तो यहाँ पे तो 21,000 मिल रहा है, 30% लगा दीजिएगा सीधा। Third, Mister Ashok working in a private company is on deputation for 3 months. Almost वैसे ही सिमिलर क्वेश्चन है, ठीक है। अशोक, अ, 3 महीने के लिए हैदराबाद में अपना घर का रेंट पे करता है 52,000 रुपीज, 3 महीने का, दिसंबर जनवरी फरवरी, 52,000 रुपीज, 52,000 इंटू 3 करेंगे तो 156 हो रहा है, ठीक है। तो क्या TDS डिडक्ट होगा? द आंसर इज यस हो जाएगा यहाँ पर। 194 IB, 194 IB individual या एचयूएफ, ठीक है, अपना घर का रेंट पे करते हैं या फिर अगर अपने बिजनेस का भी करते हैं और उनके लास्ट ईयर के, आ, का टर्नओवर 1 करोड़ या 50 लाख से ज़्यादा का नहीं था तो 194 IB में आते हैं। अदरवाइज अगर बिजनेस का होता है तो 194 IB होता है, और 194 I, 194 I revise करा रहा हूँ सिर्फ, यहाँ पर तो 194 IB लग रहा है, बट 194 I revise कराने के लिए कितनी थ्रेशोल्ड लिमिट होती है वहाँ पर? 2.4 लाख। यहाँ पर कितनी होती है? 50,000 से ज़्यादा का मंथली रेंट है तो ऑब्वियसली TDS डिडक्ट हो जाएगा। कितना होगा? 1,56,000 का TDS आपके ऊपर आप TDS डिडक्ट करिएगा। और आ, वो कोविड का रिलैक्सेशन भी दे दीजिएगा, क्योंकि फरवरी के मंथ में आप करेंगे, लास्ट मंथ में आप करते हैं यहाँ पर, तो इसके ऊपर आप कोविड का रिलैक्सेशन दे देंगे। ठीक है, देख लीजिए यहाँ पर 3.75% ही करा है, 5 नहीं करा, 3.75% ही करा है 156,000 के ऊपर। Come to question number 6। Saurabh is sorry Subhash is engaged in the business of trading of electrical appliances. इनका कोई बिजनेस है इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस बेचने का। His turnover for financial year 1920 and 2021, financial year 1920 और 2021 फाइनेंशियल ईयर का टर्नओवर दिया हुआ 12 करोड़ और 9.5 करोड़ रिस्पेक्टिवली। यहाँ का टर्नओवर है 12 करोड़, ठीक है, 12 करोड़ और 9.5 करोड़ रिस्पेक्टिवली। यानी करंट ईयर जो हमारा प्रीवियस ईयर 2021 है, करंट ईयर का तो 9.5 करोड़ है, बट लास्ट ईयर का 12 करोड़ था। अब हम लोग जानते हैं, जो मैं बातें कर रहा था 206C1H के लिए, आपका लास्ट ईयर का, अगर आप एक सप्लायर हैं और आपका लास्ट ईयर का टर्नओवर 10 करोड़ से ऊपर था, तो ऑब्वियसली करंट ईयर का 10 से नीचे था, करंट ईयर से मतलब नहीं है, लास्ट ईयर का टर्नओवर आपका 10 करोड़ से ऊपर था, the answer is yes 12 crore था। तो जो भी कोई बायर होगा, ठीक है, अगर वो 50 लाख से ज़्यादा की चीज़ें खरीद रहे हैं पूरे साल में, तो उसका आप TCS भी कलेक्ट करेंगे 0.1%। कोविड इंपैक्ट की वजह से 0.075% आ जाएगा। बट प्लीज़ याद कर लीजिए, मैंने कहा था ये जो अमेंडमेंट्स आई हैं ये आई हैं फर्स्ट अक्टूबर 2020 ऑनवर्ड्स, यानी कि फर्स्ट अक्टूबर 2020 से पहले के अगर उसने 50 लाख से ज़्यादा की आपसे चीज़ें परचेज करी हैं तब TCS कलेक्ट मत कीजिएगा, ठीक है, तब मत कीजिएगा, उसके बाद कर लीजिएगा। तो during the previous year XYZ limited place an order for purchase of electrical appliances. तो सुभाष यहाँ पर सप्लायर है और XYZ लिमिटेड बायर है। अब XYZ लिमिटेड ना 55 लाख, 50 लाख से ऊपर हुए चीजें खरीदी, बट कब खरीदी? फर्स्ट ऑफ अगस्त 2020 को, यानी कि फर्स्ट अक्टूबर से पहले पहले खरीदी। तो इसके ऊपर तो कोई TCS आप कलेक्ट मत कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर तो आप TCS के प्रोविजंस ही नहीं थे, ये सेक्शन ही यहाँ पर नहीं आया था, तो इसके ऊपर नहीं आएगा। आगे लिखा हुआ it again place an order of 35 lakh on 1/11/2020, यहाँ अक्टूबर के बाद का आ रहा है, और सर 35 लाख है सर, 50 लाख से ऊपर नहीं है। वहां पर क्या लिखा हुआ है, पूरे साल में अगर आप 50 लाख से ऊपर की कोई बायर खरीदता है चीजें, देखो TCS की इंप्लीकेशन अगेन क्यों आ रही है, क्योंकि ये चाहते हैं कि हाई वैल्यू ट्रांजैक्शंस रिपोर्ट हो जाएं। तो ऑलरेडी आप 50 लाख से ऊपर तो ऑलरेडी जा ही चुके थे ना पहले से, तो यहाँ पे 35 लाख के ऊपर TCS कलेक्ट होगा, TCS कलेक्ट होगा। और कितना रेट रहेगा, बिकॉज अब ये 1/11/2020 को है तो जनरली 0.1% रहता है, बट कोविड इंपैक्ट की वजह से 0.075% आप TCS कलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये प्लीज़ पढ़ लीजिएगा, 35 लाख पर TCS के प्रोविजंस आ जाएंगे। तो ये था LAST ROUND REVISION. मैंने कुछ PRACTICAL QUESTIONS आपके साथ डिस्कस किए हैं जिससे कि आपके पुरानी चीज़ें भी रिवाइज हो जाएं, ठीक है। बाकी अगर आपको फुल फ्लेज देखना है तो आप Chartbook of REVISION भी देख सकते हैं TDS का। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you so much, bye, take care and all the best.